रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जाने के लिए आप हमार चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जै मात आदी दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाली है 27 सितंबर शुकरवार के कुम्ब और तुला राशी फल के बारे में कि यह दिन कुम्ब और तुला राशी के लिए क्या खास लेकर आया है किन चीजों से इनको बचना है इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की जानकारी आपको देंगे तो अगर आपकी भी राशी कुम्ब या तुला है तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अन तक जरूर देखें चलिए शुरू करती हैं सबसे पहले हम बात करेंगे कुम्ब राशी की और उसके बाद हम बात करेंगे तुला राशी वालों की बात करेंगर कुम्ब राशी की दोस्तों आज अपनी वैवहार कुशलता के माधियम से नई संबंत बनाने में आप सक्षम रहेंगे रोजगार के शेत्र में मिल रहे अफसरों का लाब उठाएं मैं तपून कारियों में लापरवाही ना बढ़ते मन को अच्छे कारिय की ओर केंद्रित कर समय का उपयोग करे आज माता पिता किसी बात को लेकर आप से नाराज हो सकती है हो सकता है कि वो आपकी बात सुनने को भी तयार ना हो इसलिए आप शांत बने रहें लव लाइफ की बात करें तो प्रेम संबंदों के लिए समय काफी अच्छा रहेगा जीवन साथी आपकी बातों को समझेगा और सहयोग करेगा करियर की बात करें तो जॉब और बिजनिस में अप्रतियाशित सफलता मिलने के योग है आपकी कारिशमता और लीडर्शिप को पहचान मिलेगी हेल्थ की बात करें तो आज स्वास्त को लेकर कोई परिशानी नहीं रहेगी मन में उच्छा के कारण खुद को एनरजी से आप बरा हुआ मैसूस करेंगे दोस्तों आप से अंदरुद है कि आप कमेंट सेक्षिन में सच्ची दिल से जैशनी देव अवश्य लिखें वीडियो को लाइक जरूर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद आपका दिन शुब रही दोस्तों परिवार में प्रेम पूनवातवरन आज बना रहेगा व्यापार से अच्छा लाब हो सकता है यात्रा आननदायक रहेगी संतान संबंदी सुखत समचार से आपका मन प्रसन रहेगा भौतिक सुख साधनों में बडोतरी हो सकती है रुके कार्य गती पकड़ेंगे इसी के साथ दोस्तों पती पतनी की बीच आज आपसी मतब्यद उभर सकती है काम काज में जिम्मेदारियां बढ़ेंगी किसी काम में हो रही देरी से गबरहट हो सकती है लेकिन चिंता जोड़कर मन लगाकर आप काम करते रहे सफलता जरूर मिलेगी लव लाइफ की बात करें तो प्रेम संबंदों के लिए समय समानने रहेगा जीवन साथी के साथ संबंद अनुकूल रहेंगे अविवाहितों को धैर रखना होगा करियर की बात करें तो पैसों से जुड़े मामलों में कुछ अर्चन आ सकती है ये आपको काफी तनाव देगी इसका सबसे बहतर तरीका है अपने काम के जरिये इसकी पूर्ती करें हेल्थ की अगर बात करें तो अनेदरा की बरेशानी हो सकती है इस मामले में आपको डॉक्टरी सला की जरुवत पढ़ सकती है दोस्तों आपसे अंद्रोध है कि आप कमेंट सेक्षिन में सच्ची दिल से जैशनी देव अवश्य लिखें वीडियो को लाइक जरूर कर दें और हमारे चानल को सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद आपका दिन शुब रही